पहले।
क्या तुम्हारी भतीजी का नाम अभिषी है?
जी गुरुजी।
आज के बाद अब अंधविश्वासी कहना बंद कर देना, वरना नंगा कर दिया जाएगा। आगे जाने की हाँ या ना?
जी।
चूंकि तुम्हें पता है पचासों बार लड़ाई लड़ चुके हो, हाँ? इसलिए जो है हम जो है कहना नहीं चाहेंगे, हम सिर्फ प्रयोग। हमें टेंशन हो गई, हम कहा महाराज जी अच्छा शादी होगा बहन, धूम के हम डांस करेंगे बहन।
नहीं नहीं नहीं, वो तो मेरा बस thank you my brother. सब, सब विटनेस है, सब विटनेस है, आपको आना पड़ेगा, सब विटनेस है।
सर में मारो इसके चमीटा, आओ ओके, सर में मारो इसके चमीटा।
भारत की धरोहर है उसकी संस्कृति, कल्चर, आस्था, धर्म में विश्वास। पर हमारा देश डेमोक्रेटिक भी है। यहाँ हर धर्म को समानता की नजर से देखा जाता है और यही इस देश की खासियत है। पता है, हमारे स्कूल में एक प्रेयर होती थी, हर रोज हम वो गीत गाते थे, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा। उसमें एक लाइन थी, मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदुस्तां हमारा हमारा। ये करीबन एक दशक तक रोज मैंने सुबह गाया और मुझे ये लगता था कि हमारे देश में हर मजहब, हर धर्म को एक नजर से देखा जाता है। 40 से लेकर 80 तक यूसुफ खान से किसी को कोई दिक्कत नहीं हुई। 90 के दशकों में अजहरुद्दीन से किसी को दिक्कत नहीं हुई, शाहरुख खान, आमिर खान, सलमान खान से किसी को दिक्कत नहीं हुई। 2002 में अब्दुल कलाम से किसी को दिक्कत नहीं हुई, इरफान पठान, यूसुफ पठान, मोहम्मद कैफ से किसी को दिक्कत नहीं हुई। और इस वक्त भी मोहम्मद सिराज हो या मोहम्मद शमी हो, जब वो किसी की विकेट लेते हैं तो पूरा देश ताली बजाता है। फिर ऐसा क्यों कि कुछ पॉलिटिशियंस की वजह से ये डिवीजन और रूल हो रहा है। हिस्टोरिकली आप देखेंगे जब भी किसी को रूल करना था तो उसने रिलीजन की आड़ ली, जब भी किसी को पावरफुल बनना था तो उसने रिलीजन की आड़ ली, बिकॉज यहां लोगों की आस्था जुड़ी होती है। बड़ा इजी होता है लोगों को बहकाना और अपने इन्फ्लुएंस में लेकर उनको लीड करना। पर प्रॉब्लम यहां यह नहीं है कि वो लोग ऐसा कर रहे हैं, प्रॉब्लम यह है कि इस टेक्नोलॉजी के युग में, इस एजुकेशन के युग में, मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के और स्पेस के युग में भी हम इन बहकावों में आ जाते हैं। थोड़ा सा मैजिक क्या हुआ, आप उसको सच मान लेते हैं, चाहे वो मेंटलिज्म हो, चाहे सोशल इंजीनियरिंग हो, चाहे हैकिंग हो, हम हमेशा हर चीज को चमत्कार मानते हैं और इस चमत्कार का ही फायदा उठाते हैं कुछ ढोंगी। और ये एक धर्म में नहीं, हर धर्म में होता है। पर इस वक्त एक सवाल जो है पूरे देश में फैला हुआ है और वो सवाल है धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के ऊपर, बागेश्वर धाम सरकार के ऊपर। तो धीरेन्द्र सिंह शास्त्री हैं कौन?
आपको पता है, इसलिए हम उसमें डिटेल में जाना नहीं चाहते।
कोई पितृबाधा तो परेशान नहीं है?
नहीं, पितृदोष नहीं है, आपके स्थान की शक्तियां हैं। स्त्री बार बार फोटो लेकर के करवाती है, वो विषय आपको पता है। आगे जाने की हाँ या ना?
जी।
चूंकि तुम्हें पता है पचासों बार लड़ाई लड़ चुके हो, हाँ? इसलिए जो है हम जो है कहना नहीं चाहेंगे, हम सिर्फ प्रयोग।
बांध लिया जाए। सन्यासी बाबा की।
तो धीरेन्द्र सिंह शास्त्री मेहज 26 साल के हैं, जिन पे कई सवाल उठते हैं, पर उनमें से कुछ बातें बड़ी अनोखी हैं, बड़ी निराली हैं। एक जिस पे बहुत सवाल उठता है वो ये है कि वो लोगों की बातें जान जाते हैं, आ, कोई उनको बताए ना बताए, पर उनके दिव्य दरबार में जो भी आता है उसकी वो बात जान जाते हैं।
शरीर में जकड़न बनती, घर के देवता सिद्ध नहीं हो रहे, शरीर में पीड़ा, पेट में पीड़ा बनी ही रहती है। विगत 2012 से परेशान है, अनेक जगहों पर दिखवा लिया है, दवा डेढ़ महीना दो महीना काम करती है, इसके बाद ज्यों के त्यों हो जाते हैं।
और दूसरा कि वो भूत भगाते हैं।
उठापटक की जाए, बहुत परेशान किया इसने, उठापटक की जाए।
और जिस पे कम सवाल उठाया जाता है वो ऐसा समारोह भी करते हैं जिसमें बेसहारा लड़कियों की शादी करवाई जाती है, पर इसकी बात कोई नहीं करता। पर आजकल जो बात चल रही है धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री पर, वो ये चल रही है कि भाई आप जान कैसे लेते हो चीजें।
कोई भी सीख सकता है?
ये कला कोई भी सीख सकता है जी।
अ, ये सिद्धि है कि ये art?
देखिए, जैसे डांसिंग एक कला है,
हाँ,
पेंटिंग एक कला है, एक्टिंग एक कला है, ठीक उसी तरह जादू भी एक कला है।
ये ट्रिक है कि सिद्धि है?
अब गाइस ये जो सवाल है ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे फिल्मों में, हमारी बॉलीवुड फिल्मों में बस एक धर्म को टारगेट किया जाता है, एक धर्म की इश्यूज के बारे में बताया जाता है, एक धर्म में जो अंधविश्वास है उसके बारे में बताया जाता है, पर किसी और धर्म को टारगेट नहीं किया जाता। Because I will give you some data points. अभी आएंगे धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री सच्चे हैं या झूठे हैं, पाखंडी हैं या नहीं, उस पे आएंगे, पर पहले एक डेटा पॉइंट मैं देना चाहूंगा। 2011, 1950 से लेकर 2011 तक का डेटा ये बोलता है कि जो हिंदूज हैं उनकी जो संख्या है हमारे देश में वो कम हुई, 84% से it came down to 79%। वहीं जो मुस्लिम्स हैं उनकी परसेंटेज इंक्रीज हो गई फ्रॉम 9% टू 14%, और वहीं जो क्रिश्चियंस हैं वो करीबन 3 टू 5% के बीच में झूलते रहे। बाकी Sikhism is under 2%, Jainism, Buddhism and Parsis, everybody is under 1%। So this is what data says. Studies ये भी कहती हैं जो हिंदू धर्म होते हैं वो लोग अकोमोडेटिव होते हैं, they usually also point fingers on their own religion. और एक बहुत बड़ी वजह है, एक तो बाकी रिलीजन्स का माइनॉरिटी में होना और दूसरा उनका कट्टर होना। इसकी वजह से जो कन्वर्जन्स होते हैं, स्टडी शो करती हैं, कन्वर्जन सबसे ज्यादा बाकी धर्मों में होते हैं, which means majority of Hindus may convert to Islam और क्रिश्चियनिटी, बट बहुत कम क्रिश्चियंस या मुस्लिम्स हिंदुइज्म में कन्वर्ट होते हैं, और ये बहुत बड़ा फैक्ट है। और एक और डेटा पॉइंट यहां ये है कि हाल ही में देखा गया कि बहुत सारे जो हिंदूज कन्वर्ट हो रहे थे वहां धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री की वजह से उनका कन्वर्जन का रिवर्सल हो रहा था। बहुत लोगों की अपने रिलीजन में वापसी हो रही थी। He was talking about Sanatan Dharma, he was talking about Hinduism, and many people were getting motivated to come back to joining, come back to becoming Hindus.
नाउ ये जो चीज है शायद कुछ लोगों से देखी नहीं गई। Why I am saying that is because Dhirendra Singh Shastri की ये जो पिक्चर्स आप देख रहे हैं उनमें एक शक्ति आती है दिव्य दरबार में, जिससे वो भूत भी भगाते हैं, एक सेनापति को भी लेकर आते हैं, वो लोगों की पिटाई करता है। जो एक सिंपल लैंग्वेज में जब एक इंसान हिस्टीरिया से पीड़ित होता है, जो कि मेडिकली भी उसको आप रिजॉल्व कर सकते हो, तब आप उसके इमोशंस को सुपरचार्ज कर सकते हो by taking some of the sensitive things.
की शक्तियां हैं, स्त्री बार-बार फोटो लेकर के करवाती है, वो विषय आपको पता है आगे जाने की, हाँ या ना? चूंकि तुम्हें पता है पचासों बार लड़ाई लड़ चुके हो, हाँ? इसलिए जो है हम जो है कहना नहीं चाहेंगे, हम सिर्फ प्रयोग बांध लिया जाए। सन्यासी बाबा की
And it is not only limited to one religion but across religions. आप देखेंगे ऐसे कई वीडियोस आप देखेंगे अक्रॉस डिफरेंट रिलीजन्स जहां हिस्टीरिया को बेसिस बना के लोग प्रूव करते हैं कि उनमें कोई special powers हैं।
This is a conversion disorder. Your stress in the body is converted into a physical symptom, right? By use, by your, by your mind, right? वहां पर इसमें फर्क समझ, सोमैटिक डिसऑर्डर मतलब फिजिकल सिम्टम दिमाग में चढ़ गया और क्या हो रहा है, क्या हो रहा है। यहाँ पर कोई स्ट्रेस आया है, घर में झगड़ा हुआ और आप बेहोश।
शरीर को जकड़ो इसके, पूरे शरीर को जकड़ो इसके, पूरे शरीर को जकड़ो इसके, पूरे शरीर को जकड़ो, पूरे शरीर को जकड़ो। जितना हैरान रोगी को किया उतना मार मार के करो इसे।
ये पेशेंट नाटक नहीं कर रहा। साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर वाला जो पेशेंट है, जो सोमैटिक, uh, सिम्टम्स है, वो नाटक नहीं कर रहा, लेकिन ऐसे भी पेशेंट होते हैं जो नाटक करते हैं।
और धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जो कर रहे हैं या करते हैं वो बहुत अलग नहीं है जो कुछ मौलवी और कुछ पादरी भी कर रहे हैं। ये फुटेज आप जब देखेंगे तो इस बात को समझेंगे।
अभी तेरी मूर्ति को यही देंगे, हम खत्म कर देंगे।
नहीं कर सकते
देख अभी दिखाता हूँ तुझे।
तो जैसा आपने देखा, it is not about one religion, it is not about one person, but this is something which people have been doing. और ये इंडिया में ही नहीं हो रहा, ये बाहर भी हो रहा है। स्टीव हब जैसा इंसान जो कि यूएस में बैठा है, वो तो भूत भगाने का तो छोड़ो, वो तो भूत बुला रहा है। इनफैक्ट सुशांत सिंह राजपूत से भी उसने बात करने का दावा किया था। सो गाइज, यहाँ एक इंसान को टारगेट करना क्या सही है क्या गलत, मैं ये नहीं कह रहा कि bageshwar dham sarkar dhirendra krishna shastri यहाँ सही है या गलत है। मैं ये कह रहा हूं कि जहां भी कोई आपको अंधविश्वास के बेसिस पे बेवकूफ बना रहा है, उसकी बेवकूफी में मत आओ, दिमाग लगाओ। और हर रिलीजन में अगर ऐसा हो रहा है, हर रिलीजन में क्वेश्चन करो, अपने रिलीजन में भी क्वेश्चन करो। It is not only the job of Hindus और वन रिलीजन। कोई मूवी बनेगी तो हम उसको देखेंगे, ताली बजाएंगे, उसको हिट करवाएंगे। कोई कैंपेन होगा तो उसमें ताली बजाएंगे, उसको सपोर्ट करेंगे। This is Hindus responsibility, but everybody's responsibility. चाहे वो क्रिश्चियनिटी हो, चाहे इस्लाम हो, चाहे जैनिज्म हो, चाहे बुद्धिज्म हो, चाहे सिखिज्म हो, हर धर्म में, इंडिया के किसी भी धर्म में, इंडिया के किसी भी इंसान को बेवकूफ बनाया जा रहा है धर्म के आधार पर, चाहे पॉलिटिशियंस करें, चाहे कोई तांत्रिक करे, चाहे कोई मौलवी या पादरी करे, चाहे कोई हकीम करे, आप उनको क्वेश्चन करो और समझो कहीं यहां आपको बेवकूफ तो नहीं बनाया जा रहा। अब अगर हम आए dhirendra krishna shastri पे कि वो जो हैं वो गलत हैं या सही हैं, वो पाखंडी हैं या जेन्युइन हैं, तो गाइज मैं बस इतना बोल सकता हूं कि जो चीजें वो कर रहे हैं, ऐसे कई एविडेंसेस मेंटलिज्म में और सोशल इंजीनियरिंग में लोग करते आए हैं। इनफैक्ट मैनी magicians और illusionist ने साफ किया है कि पुराने जमाने में जिसको चमत्कार बोला जाता था वो जस्ट एक मैजिक या जस्ट एक इल्यूजन होता था।
It's the most secret profession in the world.
It is. It is. There are uh, there are magic shops in the heart of New York, which no one knows where they are unless you're a magician. So the secret, it's on, it's like a stone's throw from Times Square, but nobody knows where it is.
What?
ऐसे ही जो dhirendra krishna shastri कर रहे हैं, कई और लोग दावा करते हैं करने का, वो मेंटलिज्म में भी हो सकता है।
Sure, just a second. I'm showing it to everybody. Got it? Yeah? Got it? Now, everybody here is proof that I can't change what I've written. I'm going to count to three. I want you to tell everybody the friend that you're thinking of, and their reaction will tell you if I got it right or not. One, two, three. Piyush Nagpal.
Mentalism is an art which can be learned. There is no चमत्कार। जब संदीप माहेश्वरी जो एक मोटिवेशनल स्पीकर है, जब उन्होंने Suhani Shah को अपने प्रोग्राम में बनाया और देखा ये आर्ट कितनी इंटरेस्टिंग है, तो उन्होंने भी वो सीखी और वो करके दिखाया।
वहां पर बोर्ड पर उन्होंने आपके जो चार डिजिट्स हैं मोबाइल के वो लिख दिए हैं। मन में आप एक एक डिजिट को देखोगे और जोर से बोलोगे मन में।
अब इसका मतलब ये तो नहीं है ना उनमें कोई स्पेशल पावर है।
रामपुर इट्स
हाँ, पहले तूने रामपुर नहीं सोचा था ना?
नहीं, पहले नहीं सोचा था मैम।
हाँ, पहले तू अलग ही एकदम अपना बीच हॉलिडे डेस्टिनेशन पे था, करेक्ट? तूने अपने आप को जब आंखें बंद करके विजुअलाइज किया तो तू बीच पे था, करेक्ट?
मैम बीच पे था मैं।
फिर तूने चेंज करा, जब मैंने लास्ट बोला कि अब ये स्टिक हो गया तब तूने रामपुर सोचा, correct?
हाँ, yes ma'am, Yes ma'am.
What?
In fact Dhirendra Krishna Shastri भी बोलते हैं कि उनमें कोई पावर नहीं है।
हम यही कहेंगे तुम सब कथा से जरूर जुड़ो, भगवान से जुड़ो। इंसान कभी भगवान नहीं हो सकता है। जो भी महिमा है हनुमान जी की है, तो हमारे सब चक्कर में मत पड़ो। हम तो पागल आदमी हैं, तुम्हें चरण पकड़ना ही है तो बागेश्वर बालाजी के पकड़ो, वे तुम आओ बेड़ा पार कर दें।
He is just using this Divya Darbar to actually treat people with lot of conviction and lot of faith. पर हाँ, धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री इनडायरेक्टली बहुत तरह से
मैं मारो इसके चमीटा।
आपको ये यकीन दिलाने की कोशिश करते हैं कि उनमें कोई special powers हैं।
बोलो, वरना आज के बाद अंधविश्वासी कहना बंद कर देना। अब आप पत्रकारों में जिनके चाचा का नाम भृगुनाथ तिवारी हो वो आ जाए। आपके चाचा का नाम भृगुनाथ तिवारी।
जी, मेरे चाचा का नाम भृगुनाथ तिवारी है और वो भोपाल में रहते हैं, अभी मथुरा में हैं।
आज लेकिन हमने लास्ट अनुमति ली है अपने बालाजी से। क्या तुमने पहले बताया? लोगों को अंधविश्वास में तो नहीं ढकेल रहा है, महापाप पड़ेगा अगर तुमने बताया हो।
गुरुजी, मैं तीन दिन से बल्कि इस सच्चाई को एबीपी न्यूज में दिखा रहा हूं। मैंने कोई अंधविश्वास फैलाने का और बताने का काम नहीं किया है। मैं यहीं से आपके दरबार से जनता से
तो क्या तुम्हारे भाई का नाम राघवेंद्र तिवारी है?
जी गुरुजी, एक पत्रकार होने के नाते नाते मैं ये कह रहा हूं, आचार्य धीरेन्द्र शास्त्री की जय, क्योंकि मैं जो सुन रहा हूं, मैं देख रहा हूं, ये चमत्कार नहीं है।
क्या तुम्हारे भाई ने अभी मकान बनवाया है?
जी, गृह प्रवेश किया है दो दिन पहले।
क्या तुम्हारी भतीजी का नाम अभिषी है?
जी गुरुजी।
आज के बाद अब अंधविश्वासी कहना बंद कर देना, वरना नंगा कर दिया जाएगा।
जब उनसे पूछा जाता है कि सिद्ध करिए तो वो कहते हैं भाई मैं कितनी सफाई दूं या और ये तो मैं दिव्य दरबार में ही कर सकता हूं।
किसी से हमें प्रमाण पत्र की आवश्यकता नहीं है। आज पूरी नेशनल मीडिया के सामने हमें जो कहना था कर लिया, फर्स्ट और लास्ट है।
तो ये प्रॉब्लम धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री की नहीं है, ये प्रॉब्लम उस हर इंसान की है जो किसी और पे बिलीव कर लेता है अपना दिमाग बिना चलाए। और उसमें सारे पॉलिटिशियंस भी आते हैं जो आपको ये बोलते हैं कि एक धर्म सही एक धर्म गलत। उसमें सारे वो इन्फ्लुएंसर्स भी आते हैं जो कहते हैं कि हम तो गुटखे की ऐड नहीं कर रहे, जो एक काला जहर पिला के आपको, एक एसिड पिला के आपको बोलते हैं कि आप पहाड़ों से छलांग लगा देंगे, आप में एटीट्यूड आ जाएगा। वो सारे इन्फ्लुएंसर भी गलत हैं जो ये बोलते हैं कि माउथ फ्रेशनर्स खाओ, आप लड़कियों को अट्रैक्ट करोगे अगर आप दारू पियोगे। इनमें और उनमें कोई फर्क नहीं है। तो मुझे लगता है हमेशा क्वेश्चन करिए जो भी आपको बेवकूफ बना रहा है, और अगर आप नहीं कर रहे तो मैं तो यहाँ करूंगा ही, और अगर मैं कर रहा हूं तो एटलीस्ट आप इतना कर सकते हैं कि इन वीडियोस को शेयर करके लोगों में जागृति पैदा कर सकते हैं। And it is not the problem of one religion, it is problem of all those people जो आपके विश्वास, आपके ट्रस्ट, आपकी आस्था या आपकी लॉयल्टी का गलत फायदा उठाने, चाहे वो पॉलिटिशियन हो, चाहे इन्फ्लुएंसर हो, चाहे कोई साधु बाबा हो या तांत्रिक हो, हकीम हो, मौलवी हो, पादरी हो। जिंदगी में अगर कुछ करना है, सफल होना है, तो अपना पैशन ढूंढिए और आगे बढ़िए। और यही मैं बताता हूँ अपने मेंटरशिप प्रोग्राम में गाइस कि कैसे आप अपने पैशन को यूज करके एक जॉब में स्टक ना रहें, एक ऐसे बिजनेस में स्टक ना रहें जहां आपका दिल नहीं लगता। If you want to learn, join this mentorship program. You will learn a lot of those concepts because I spent about 20 years in the corporate industry and 5 years of YouTube experience, and I've created now a method by which you can easily leverage the new digital age. मैं ऐसी वीडियो में फिर से मिलूंगा क्योंकि बेखौफ ओपिनियन के लिए अगर आप यहां जुड़ेंगे हर बार कुछ नया पर्सपेक्टिव तो मिलेगा ही। गाइस, हमारे बहुत सारे वीडियोस मोनेटाइज नहीं हो पाते, तो अगर आप चाहते हैं सपोर्ट करना इस चैनल को जिससे बेखौफ ओपिनियंस आपको निरंतर मिलते रहें, तो हमारे चैनल की मेंबरशिप ले सकते हैं। उसके साथ साथ आपको member only live stream, priority reply और हमारी प्राइवेट कम्युनिटी का एक्सेस भी मिल जाएगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में अभी जाके join our channel membership and I want to see you in the upcoming member only live stream very soon. मिलता हूं जल्दी, तब तक के लिए शुक्रिया। आप देख रहे हैं peepoye, मैं हूं आकाश और अब कुछ नहीं छुपेगा।